Hello my dear students, I welcome you to my YouTube channel English Classes with Shashi Singh. And here in this video we will complete the chapter that is the book that saved the earth. This is from class 10th. Okay, and this is the very imaginative chapter. Uh, one thing that is uh, I want to very uh, clear to you all कि ये जो चैप्टर है पूरा इमेजिनेशंस पे बेस्ड चैप्टर है and it is in the form of drama. नाटक की फॉर्म में इस चैप्टर को uh, क्या किया गया है, इमेजिन किया गया है। और uh, देख लेते हैं चैप्टर में कुछ करेक्टर्स भी हैं, क्योंकि एक जो नाटक होता है उसमें करेक्टर्स होते हैं, उसमें कुछ रोल प्लेयर्स होते हैं। तो यहाँ पे कौन-कौन से रोल प्लेयर्स हैं वो हम अच्छे से पहले देख लेते हैं। पहले आप रोल प्लेयर्स को यानी करेक्टर्स को बिल्कुल क्लियर कीजिए, फिर आपके इन करेक्टर्स के साथ साथ आपको सारी चीज़ें इनसे रिलेटेड कैसे एक तरीके से कनेक्टेड हैं वो सारी क्लियर हो जाएंगी। तो चलिए, हिस्ट्रियन पहला करेक्टर है इसका। ये कोई करेक्टर नहीं है, ये हिस्ट्रियन जो है वो बिगनिंग में आती है, शुरुआत में आती है और हमें इस प्ले के बारे में पूरी की पूरी इसकी जो थीम है उसके बारे में बता के चली जाती है। करेक्टर्स इसके स्टार्ट होते हैं great and mighty think tank से, जो कि रूलर ऑफ मार्स है। कौन है बच्चा? Great and mighty think tank is the ruler of Mars. ये जो मार्स है उसका रूलर है। उसके बाद है अप्रेंटिस नूडल। अप्रेंटिस नूडल इस थिंक टैंक के पास में, देखो वर्ड अप्रेंटिस का मतलब होता है बच्चे न्यू लर्नर। क्या होता है? न्यू लर्नर, यानी कि ये जो नूडल है ये एक न्यू लर्नर है, ये थिंक टैंक के पास में चीज़ों को सीखने के लिए आया हुआ है। नेक्स्ट है captain Omega, lieutenant Iota and sergeant Oop. ये तीनों ही बच्चे, ये तीनों ही इसका क्रू है, यानी कि इसकी सेना है, जिस सेना को वो भेजता है, किस पर? अर्थ पर भेजता है। क्या करने के लिए? अटैक करने के लिए। ठीक है, कौन भेजता है? थिंक टैंक भेजता है, जो कि रूलर ऑफ मार्स है। He planned an attack on the earth, that's why he sent this crew of these three members, Captain Omega, lieutenant Iota and sergeant Oop. इनकी स्पेलिंग्स को बहुत अच्छे से आप लोगों को लर्न करना है। इसके बाद ऑफ स्टेज वॉइस भी यहाँ पे आती है, पीछे से, स्टेज के पीछे से भी कुछ आवाज़ें आपको देखने को मिलेंगी, उनके लिए करेक्टर्स यहाँ पे शो नहीं किए गए हैं। तो this way we know that there are main five characters in this chapter: think tank, apprentice Noodle, captain Omega, lieutenant Iota and sergeant Oop. There are five important characters in this chapter. So let's begin with the chapter. What is the theme of it? Let us know.
About the lesson, this is the play set four centuries in future. एक ऐसा प्ले है जिसको कि फोर सेंचुरीज बिफोर ही क्या किया गया है, सेट uh, किया गया है। व्हाट इट मीन्स कि अभी 2020 अगर चल रहा है, 21 चल रहा है, ठीक है, तो twenty first century as you all know कि इक्कीसवीं शताब्दी चल रही है, तो इसको यहाँ पे पच्चीसवीं शताब्दी में बोल रहे हैं। कौन सी शताब्दी में? पच्चीसवीं शताब्दी में। देखो बेटा, इस जगह से क्वेश्चन ना तो अभी तक आया है कि the play set in which century और सेंचुरी वगैरह का जो गेम है ना, ये तो राइटर का खुद का गेम है। यहाँ से अभी तक कोई क्वेश्चन ना तो बना है और ना बनेगा। क्वेश्चंस मेनली पूछा जाता है इन करेक्टर्स के आपस में बोलने से रिलेटेड, पूछने से रिलेटेड। और यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया हुआ है जिसमें लिखा है कि जो ट्वेंटीन सेंचुरी है, why it is called the century of books, इसको सेंचुरी ऑफ बुक्स क्यों कहा जाता है। So important questions related to that कि कौन से आ चुके हैं और कौन से आ सकते हैं, I will discuss later at the later to the chapter. मैं बाद में डिस्कस कर लूँगी। No, not at all need to be worry, बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। The chapter will be very clear to you after reading it, watching it completely. Okay, about the lesson देख लेते हैं। तो ये जो प्ले है ये सेट हुआ है फोर सेंचुरीज पहले ही सेट हो गया है, मीन्स अभी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी चल रहा है तो ये ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी में सेट है play. And the people of Mars plan an attack. देखिए पीपल ऑफ मार्स का मतलब है यहाँ पे जो थिंक टैंक है, वहाँ का जो रूलर है मार्स का, वो प्लान करता है एक अटैक ऑन द अर्थ, पृथ्वी पर करने के लिए। और इंसिडेंटली होता क्या है कि उनका जो स्पेसशिप है, जिस स्पेसशिप में उसकी जो क्रू है वो धरती पे आता है, लैंड पे आता है, वो एक लाइब्रेरी में स्टे करता है। वो स्पेसशिप कहाँ के रुकता है? एक लाइब्रेरी में आके रुकता है अर्थ पे। And they do not know what books are. और जब वो लाइब्रेरी में एंटर कर जाते हैं तो उसका जो क्रू है पूरा, उसकी जो सेना है, उनको पता नहीं है कि बुक्स क्या हैं। They take, sorry, T H E Y, they take a book of nursery rhymes. और उसके जो लोग हैं, यानी जो क्रू मेंबर्स हैं, वो एक बुक को ले लेते हैं जो कि नर्सरी राइमिंग्स की है, यानी कि नर्सरी क्लास की राइमिंग बुक है, कविताओं की एक कहानी है जिसका एक बुक है कविताओं की, जिसका नाम है क्या बच्चे? मदर गूज। जिस बुक का नाम क्या है? मदर गूज है। और इस बुक में वो क्या करते हैं, कुछ पोएम्स को रीड करते हैं, कुछ कविताओं को पढ़ते हैं और उनको पढ़ने के बाद उनका गलत मीनिंग ले लेते हैं। दे टेक ये इसको जब उनको उन्होंने पोएम्स को पढ़ लिया, then they take their meaning in such a way that is that terrifies them, जो कि उनको डरा देता है। Means they took the meaning that terrifies them, जो कि उनको डरा देता है। और जब वो डर गए तो अब वो क्या करेंगे, वहाँ से भाग जाएँगे। कहाँ से भाई? अर्थ पे जो लाइब्रेरी है वहाँ पे जब उन्होंने उन उस राइमिंग बुक जिसका नाम मदर गूज है उसकी कुछ पोएम्स को पढ़ा, पढ़ने के बाद उन्होंने उसका गलत मीनिंग निकाला और गलत मीनिंग निकालने के बाद जब वो डर गए तो डर के वहाँ से भाग गए। And they and they left the idea of attacking on the earth, और उन्होंने इस विचार को ही छोड़ दिया कि आगे इस विचार को पृथ्वी पे आक्रमण करने के विचार को उन्होंने छोड़ दिया। अब बेटा that's why the chapter got the title a book that saved the earth. So that was the book of nursery rhyme. The named was the name of the book was Mother Goose, and they took they read the poems, they took the meaning wrongly, and this way they left the place, they moved back to their planet, and they, they also left their planet too. उन्होंने अपना planet भी छोड़ दिया, and this way the book saved the earth. अब आगे चलते हैं और चैप्टर को रीड करते हैं। चलिए सीन वन, फर्स्ट क्वेश्चंस यहाँ पे दिए हुए हैं। What, why was the twentieth century called the era of books and who tried to invade the earth in the twentieth twenty first century. देखिए ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में किसने यहाँ पे, uh, इन्वेड किया धरती पे, और, uh, फर्स्ट क्वेश्चन पूछता है कि ट्वेंटी सेंचुरी को एरा ऑफ बुक्स क्यों कहा जाता था, यानी कि किताबों का युग क्यों कहा जाता था। तो देखिए इसमें दोनों ही तरी-, दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर आपको विद इन सम टाइम मिल जाएँगे। इन दोनों ही क्वेश्चंस के आंसर अभी इन नेक्स्ट लाइंस में ही गिवन है। तो टाइम क्या है, द ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी है, ठीक है ना, फिफ्टींथ ट्वेंटी फिफ्थ सेंचुरी है। And museum of ancient history का, आ, यहाँ पे प्लेस बताया हुआ है इस ड्रामा के अंदर। कौन सा प्लेस है, म्यूजियम ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री, जो कि डिपार्टमेंट है किसका, twentieth century on the planet earth. Earth planet पे ट्वेंटीथ सेंचुरी में जो डिपार्टमेंट रेडी किया गया था, उस डिपार्टमेंट में, उस डिपार्टमेंट का नाम है the museum of ancient history.
तो होता क्या है, before rise spotlight shines on historian. नाटक स्टार्ट होने से पहले जो स्पॉटलाइट है वो हिस्ट्रियन पे पड़ती है, हिस्टोरियन के ऊपर दिखती है। Who is sitting at a table down right, जो कि बिल्कुल राइट साइड में उस स्टेज के आ, बैठी हुई है। On which a movie projector, उसके पास में एक मूवी प्रोजेक्टर रखा हुआ है। And a sign of a sign on an easel beside her reads, और उसके बगल में एक एजल पे एक साइन बना हुआ है जिसपे लिखा हुआ है म्यूजियम ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री। बच्चे ये जो वर्ड होता है E A S E L, easel, इस ये होता है कुछ इस टाइप का, देखिए you can see this picture, this this was the easel. Okay, ये एजल था और यहाँ लिखा हुआ था कि म्यूजियम ऑफ एंशिएंट हिस्ट्री। तो इस तरीके से यहाँ लिखा हुआ था कुछ भी, और ये इसका स्टार्टिंग है, नाटक का बिगिनिंग है। आगे देखिए, department of twenty century, she stands and bows the audience. ये जो हिस्ट्रियन है वो खड़ी होती है और अपने ऑडियंस को बोज करती है, यानी कि झुकती है ऑडियंस के सामने। देखिए ये एक नाटक है, प्ले हो रहा है एक स्टेज पे, और उस स्टेज का डिस्क्रिप्शन यहाँ पे ऑलरेडी दिया जा चुका है कि यहाँ एक हिस्ट्रियन बैठी हुई है जो कि इसके पूरे थीम को, इसके प्लॉट को बताती है कि क्या चल रहा है यहाँ। और वो खड़ी होके पहले अपने ऑडियंस की तरफ झुकती हैं और क्या बोलती हैं, that good afternoon, welcome to our museum of ancient history and to my department. और वो बोलती हैं कि गुड आफ्टरनून टू ऑल, आपका मेरे म्यूजियम में, हमारे म्यूजियम में, जो कि म्यूजियम कौन सा है, एंशिएंट हिस्ट्री का म्यूजियम है, एंड टू माई डिपार्टमेंट, और मेरा डिपार्टमेंट जिसमें क्या है, curiosities of good old far off twenty century. Curiosities का मतलब है यानी कि उत्सुकता की चीज़ें, उत्सुकता की वस्तुएँ जो कि काफ़ी अच्छी हैं लेकिन बहुत पुरानी हैं और फार ऑफ हैं, जो हमसे दूर छूट चुकी हैं, वो सारी चीज़ें आपको मेरे डिपार्टमेंट में मिलेंगी देखने को। The twenty century was often called the era of the books. ये जो ट्वेंटी सेंचुरी था इसको ऑफन बोला जाता था क्या, era of the books, because in those days there were books about everything. ये जो क्वेश्चन था बच्चे अपना कि why was the twenty century called the era of the books, so it will be the answer because in those days there were the books about everything from anteaters to Zulus. Means उन दिनों में यानी ट्वेंटी सेंचुरी में बुक्स अवेलेबल थी हर चीज़ पे, एंट ईटर से लेके जूलूज तक पे। जैसे कि आज इंटरनेट का टाइम है और गूगल पे सब कुछ मिलता है, ऐसे ही ट्वेंटी सेंचुरी में हर चीज़ पे, हर एक वर्ड से रिलेटेड किताबें अपने को मिलती थी। तो एंट ईटर आप जानते हो कुछ कीड़े होते हैं चींटियों को खाने वाले, उनसे लेके और जूलूज, जूलूज क्या होता है, एक ट्राइब है, अफ्रीकन ट्राइब है, ये जनजाति है अफ्रीकन, तो उसके लिए बोला है कि तो एंट ईटर से लेके जूलूज तक की सारी चीज़ें पर, सारी चीज़ों पर किताबें मिलती थी ट्वेंटी सेंचुरी में। That's why it was called the era of the books. Book taught people how to and when to and where to and why to. Book लोगों को सिखाती थी कि कब, कैसे, कहाँ और क्यों कोई भी कार्य किया जाए। They illustrate, educate, punctuated and even decorated them. ये इलस्ट्रेट करती थी, लोगों को समझाती थी, उनको एजुकेट करती थी, पंक्चुएट करती थी और इवन डेकोरेट भी करती थी। But the strangest thing a book ever did was to save the earth. लेकिन जो हिस्ट्रियन है वो बोलती है कि लेकिन सबसे स्ट्रेंज की बात तो ये है कि एक ऐसी बुक जिसने सेव किया प्लानिट अर्थ को। You haven't heard, आपने कभी सुना नहीं है about the Martian invasion 2040, 2040 के मार्शियन इन्वेजन के बारे में आपने कभी सुना नहीं? अश अश ऐसे करके, यानी कि ओ शट ओ शट ऐसे करके वो बोलती है। और फिर बोलती है what do they, what do they teach children nowadays. आजकल टीचर्स जो है वो बच्चों को क्या पढ़ाते हैं पता नहीं, जिन जिन्होंने मार्शियन इन्वेजन के बारे में भी बच्चों को नहीं पढ़ा रखा है। Well you know the invasion never really happened. फिर वो बोलती हैं कि अरे मैं आपको बताऊं तो बात यह है कि जो इन्वेजन था, यानी कि जो आक्रमण था, जो अटैक था, that never happened, वो कभी हुआ ही नहीं था। Because a single book stopped it, क्योंकि एक छोटी सी सिंगल किताब ने इसको रोक दिया, स्टॉप कर दिया था। What was the book you ask. अब आप पूछोगे कि वो बुक क्या थी? अ नोबल इंसाइक्लोपीडिया, क्या वो कोई इंसाइक्लोपीडिया था? A tome about rockets and missiles, क्या रॉकेट्स एंड मिसाइल से रिलेटेड कोई टोम था या कोई सीक्रेट फाइल था आउटर स्पेस से, दूसरे स्पेस से आया हुआ कोई सीक्रेट फाइल था? No, it was none of those, उनमें से कुछ भी नहीं था। It was, but here let me turn on the hysteriscope and show you what happened many centuries ago. देखिए यहाँ रुकिए, मैं भी टर्न करती हूँ इस स्कोप को और आपको बताती हूँ कि क्या हुआ था मैनी सेंचुरीज अगो। इन 2040 में क्या हुआ था मैं आपको बताती हूँ। और ऐसा बोलने के बाद में जो हिस्ट्रियन है वो क्या करती है, she turns on projector को टर्न ऑन करती है एंड पॉइंट it left, और इसको लेफ्ट साइड में पॉइंट कर देती हैं, रख देती हैं। Spotlight who is seated on the raised, sorry, spotlight on historian goes out, historian के ऊपर से जो स्पॉटलाइट है वो चली जाती है। And comes up down left on think tank, और थिंक टैंक जो कि लेफ्ट साइड में बैठा हुआ है उसके ऊपर पड़ती है। Who is seated on a raised box, जो एक बॉक्स के ऊपर बैठा है, आर्म्स फोल्डेड, अपने हाथों को फोल्ड करके, and has a huge egg shaped henry, और एक ह्यूज एग शेप्ड सर उसका है, यानी कि एग के शेप के जैसा उसका सिर है। And he wears a long robe decorated with stars and circles, और उसने एक लंबा सा रॉब मीन्स पोशाक या लबादा वो पहना हुआ है जो कि डेकोरेटेड है किससे, स्टार से और सर्कल्स से। Apprentice Noodle stand beside him, जैसा कि मैंने कहा अप्रेंटिस एक न्यू लर्नर है, he was there to learn something to think tank से कुछ चीज़ें सीखने आया है, तो वो उसके बगल में खड़ा हुआ है। At an elaborate switch board, एक बड़े से स्विच बोर्ड के पास में, a sign on an easel reads, और साइन जो कि बना हुआ है एजल पे उसको रीड करता है। कौन? ये जो नूडल है वो रीड करता है, और उस पर लिखा क्या है, उस एजल पे क्या लिखा है, Mars space control, great and mighty think tank, commander in chief, ऐसे करके एक एजल पे ये लिखा हुआ है। एजल मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि क्या होता है। चलिए, low before entering, bows low before entering, enter करने से पहले झुकें, ऐसा करके वहां पे लिखा हुआ था उस एजल पे जो कि थिंक, थिंक टैंक और नूडल के साइड में लगा हुआ था। ठीक है, अब चलिए देखते हैं, चैप्टर स्टार्ट करते हैं। नूडल, जो पहला, अ, स्पीच है वो नूडल का है। नूडल अपने सिर को बो करते हुए, नीचे झुकाते हुए क्या बोलता है? O great and mighty think tank, most powerful and intelligent creature in the whole universe, what are your orders? बो करते हुए यानी झुकते हुए बोलता है कि O great and mighty think tank, आप बहुत ज़्यादा पावरफुल हो, इंटेलिजेंट क्रिएचर हो होल यूनिवर्स के, आपके ऑर्डर्स क्या हैं? तो थिंक टैंक जो है पीविशली बोलता है। पीविशली का मतलब होता है बच्चे इरिटेटिंगली, इरिटेट होके बोलता है that you left out part of my salutation, कि तुमने तो मेरे सैल्यूटेशन का पार्ट छोड़ दिया है। Apprentice Noodle, go over the whole thing again, पूरे के पूरे चीज को वापस बोलो। ठीक है, अब क्या करता है, यानी कि देखिए, अ, पहले ज़माने में जैसे राजा महाराजाओं के लिए कुछ, अ, वर्ड्स सेट रहते थे, whenever they enter in the darbar और समवेयर एल्स, जब भी वो कहीं जाते थे तो उनके, उनकी प्रशंसा में कुछ वर्ड्स बोले जाते थे कि, अ, जैसे हम अकबर का ही एक एग्जाम्पल ले लें तो बोला जाता था कि साहिब आलम और ग्रेट अकबर जैसे भी बोलते थे वो, वो दरबार में पधार रहे हैं। तो यहाँ पे जो अपना ये नूडल था, इसका, सॉरी थिंक टैंक था, इसका भी एक ऐसा ही, अ, प्रोनाउंसिएशन था, ऐसे ही वर्ड्स इसके लिए यूज़ किए जाते थे, एक ऐसा ही, अ, फ्रेज इसके लिए कुछ यूज़ किए जाते थे। तो उनको वो रॉन्गली प्रोनाउंस करता है और रॉन्गली ना करके वो उसके कुछ पार्ट को छोड़ देता है। वो आपको अभी पता लग जाएगा कि उसने कौन सा पार्ट उसका छोड़ दिया था। इसलिए जो, अ, थिंक टैंक है वो इरिटेट हो जाता है और उसको क्या बोलता है that you left out some part of my salutation apprentice Noodle, go over the whole thing again, वापस से पूरा का पूरा बोलो। अब नूडल फिर से बोलता है it shall be done sir. पहले तो ऐसे कहता है कि हाँ ऐसा कर दिया जाएगा श्रीमान, ठीक है ना। और फिर बोलता है ना सिंग सॉन्ग, एक सिंग सॉन्ग मैनर में, यानी कि गाते हुए मधुर स्वर में उसको कि ओ great and mighty think tank ruler of Mars and her two moons, ये इस चीज को भूल गया था, एंड हर टू मून्स, ठीक है। Most powerful and intelligent creation in the whole universe, out of breath, मतलब सांस फूल जाती है उसकी। व्हाट आर योर ऑर्डर्स, आपके क्या ऑर्डर्स हैं, इस बार वो उसको पूरा बोल देता है। थिंक टैंक दैट्स बेटर, अब ठीक है, ऐसे बोलता है थिंक टैंक उसको कि that's better. Noodle, I wish to be placed in communication with our manned, manned space probe to that ridiculous little planet we are going to put under our generous rulership. और बोलता है कि मैं इच्छा करता हूँ अब एक कम्युनिकेशन सेट करो जिसके लिए किसके किसके साथ में, with our manned space probe, हमारी भेजी हुई उन उस सेना के साथ में मेरे, मेरे लिए कम्युनिकेशन सेट करो, प्लेस करो to that ridiculous little planet we are going to put under our generous rulership. जहाँ पे हमारी जो प्रॉब है, हमारी जो सेना है वो गई है, कहाँ गई है भाई वो, रेडिकुलस लिटिल प्लानेट, किसको बोलता है वो, अर्थ को बोलता है। रेडिकुलस का मतलब क्या होता है बेटा, एक ऐसी जगह जो कि, अ, बहुत ज़्यादा जिसके सेंस में हँसी मजाक किए जाएं, ठीक है ना। तो ऐसी जगह पे जहाँ हमने हमारी, अ, स्पेस प्रॉब को भेजा हुआ है उनके साथ में मेरा कम्युनिकेशन सेट करो। What do they call it again, वो इसको क्या बोलते हैं, अर्थ योर इंटेलिजेंस, ठीक है ना। यानी कि, अ, जो पीपल ऑफ अर्थ हैं उनके लिए पूछता है that what they call it again, वो इसको क्या बोलते हैं, मैं भूल गया। वो रेडिकुलस लिटिल प्लानेट जो है ना उसको वो लोग क्या बोलते हैं, तो नूडल बोलता है अर्थ योर इंटेलिजेंस, मतलब वे उसको अर्थ बोलते हैं, ठीक है, पृथ्वी बोलते हैं। Think tank earth of course, वास्तव में you see how insignificant the place is, तुमने देखा ना कितना इनसिग्निफिकेंट मीन्स अनइम्पॉर्टेंट प्लेस है ये। बट फर्स्ट समथिंग इंपॉर्टेंट, लेकिन पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें हो जाती हैं। My mirror, I wish to consult my mirror, मैं मेरे मिरर को कंसल्ट करने की कोशिश करता हूँ, मैं मेरे मिरर को कंसल्ट करता हूँ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। Noodle, it shall be done sir, ऐसा ही होगा। He hands think tank a mirror, वो थिंक टैंक को एक मिरर हैंड ओवर करता है। कौन, नूडल करता है। अब देखिए नूडल और थिंक टैंक ये तो मार्स में है और इसने अपनी प्रोब को, मैंने पहले बताया था, lieutenant Iota, captain, captain Omega और, अ, जो ऊप्स हैं वो तीनों अपने इसकी जो प्रोब है वो अर्थ पे ऑलरेडी आ चुके हैं। तो अब कहता है think tank mirror mirror in my hand, mirror जो कि मेरे हाथों में है, who is the most fantastically intellectually gifted being in the land, कि पूरी पृथ्वी पर कौन है जो मोस्ट फैंटास्टिक है, ठीक है, इंटेलेक्चुअल गिफ्टेड बीइंग है, तो वो कौन है। तो ऑफ स्टेज वॉइस आती है after a pause, you sir, means अब उसको पीछे से आवाज आती है, ऐसा लगता है कि जो मिरर है वो रिप्लाई कर रहा है कि यू सर, आप हो श्रीमान। थिंक टैंक स्मैकिंग मिरर, स्मैक करते हुए, यानी कि उसको चांटा लगाते हुए मिरर को बोलता है क्विकर, थोड़ा जल्दी जवाब दिया करो, आंसर क्विकर नेक्स्ट टाइम, अगली बार से जल्दी जवाब देना। I hate a slow mirror, मुझे स्लो मिरर से हेट है। He admires himself in the mirror, वो मिरर में अपने आप को एडमायर करता है, अपनी प्रशंसा करता है। आहा, देयर इज आई एम, अरे मैं यहाँ हूँ। Are we Martian are not handsome race, क्या हम लोग मार्शियन जो हैं वो हैंडसम रेस नहीं है, कितने सुंदर प्रजाति है। So much more attractive than those ugly earthlings with their tiny heads, हम लोग कितने अट्रैक्टिव हैं कंपैरिजनली अर्थली अर्थलिंग्स के, यानी कि पृथ्वी के जो प्राणी हैं उनके कंपैरिजन में हम लोग कितने अट्रैक्टिव हैं, जिनके क्या है अर्थलिंग्स के क्या है टाइनी हेड्स हैं, मतलब छोटे सिर वाले जो अर्थलिंग्स हैं उनके कंपैरिजन में हम लोग कितने अट्रैक्टिव हैं। Noodle, you keep on exercising your mind and someday you will have a balloon brain just like mine. Noodle को बोलता है कि तुम तुम्हारे माइंड का ना एक्सरसाइज करते रहो और एक दिन ऐसा आएगा जब तुम्हारा ब्रेन भी मेरे जैसा ही हो जाएगा, बलून के जैसा ब्रेन हो जाएगा तुम्हारा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। Noodle, oh I hope so, mighty think tank, I hope so, मैं ऐसी आशा करता हूँ mighty think tank. And think tank अब फिर से बोलेगा now contact the space probe, अब स्पेस प्रॉब से कॉन्टैक्ट करो। I want to invade that primitive ball of mud called earth before lunch. और वो बोलता है नूडल को कि आई वांट टू इन्वेड, मैं आक्रमण करना चाहता हूँ that primitive, primitive means old ball of mud पे, मीन्स कीचड़ की उस बॉल पे जिसको अर्थ कहते हैं, बिफोर लंच, लंच से पहले ही मैं उस ओल्ड बॉल ऑफ मड पे जिसको कि अर्थ कहा जाता है, लंच से पहले इन्वेड करना चाहता हूँ, आक्रमण करना चाहता हूँ। Noodle, it shall be done sir, ऐसा ही होगा सर, अभी कर देता हूँ। ही adjust levers on switch board में जो लीवर्स लगे हुए, जो वायर्स लगे हुए उनको एडजस्ट करता है। इलेक्ट्रॉनिक बजेस, साउंड्स आने लगती हैं, बीप्स आने लगती हैं, are heard as the curtains open, और जब कर्टेन ओपन होता है तो आवाज़ें सुनाई देती हैं। सीन टू की तरफ हम लोग मूव कर रहे हैं गाइस। तो पहला क्वेश्चन जो यहाँ पे है वो है what guesses are made by think tank about the books found on the earth. Now as I told, I have told you already कि जो प्रोब है उसका that stayed there in a library, और लाइब्रेरी आपको पता है that is use to keep books, वहाँ पे बुक्स होती हैं। और जब इसका कम्युनिकेशन थिंक टैंक का बैठ जाता है अपनी प्रोब के साथ में, तो उसकी जो प्रोब है वो उन्हें बताती है that we don't know and at what place we are, हम लोग कहाँ हैं, but these are some articles of same kind, कुछ एक जैसे आर्टिकल्स यहाँ पे रखे हुए हैं। और जब थिंक टैंक उनको देखता है तो वो उन बुक्स के बारे में क्या सोचता है, कौन-कौन से गैसेस लगाता है, क्या-क्या अपने आइडियाज़ लगाता है, वो हम सीन टू में देखेंगे। तो बेटा सीन वन में हमने क्या देखा कि जो थिंक टैंक है, कभी क्वेश्चन में भी हो सकता है कि सीन वन को डिस्क्राइब कीजिए, तो सीन वन में सिर्फ आपने इतना ही देखा है कि थिंक टैंक बैठा हुआ है, वो, आ, वो और नूडल उसके कुछ, आ, उसका जो सैल्यूटेशन है उसके बारे में कन्वर्सेशन वहाँ पे होता है सीन वन के अंदर। और इसके अलावा वो वहाँ पे अपनी प्रोब के साथ में उससे कम्युनिकेशन सेट करने के लिए बोलता है। ठीक है, चलिए सीन टू में जो थिंक टैंक है अब ये बुक्स के बारे में अपने गैसेस को बताएगा वो क्या क्या समझता है उन बुक्स को। Those are there in the library. Time a few seconds later place Mars space control, यानी कि मार्स में तो स्पेस कंट्रोल का प्लेस है और कैंटरविले पब्लिक लाइब्रेरी अर्थ पे ये वाला प्लेस है, यानी कि ये वाली जगह, यानी कि ये नूडल और थिंक टैंक तो यहाँ पे है, मार्स स्पेस कंट्रोल में है, और उसकी जो प्रॉब है लेफ्टिनेंट आयोटा और ऊप और ये तीनों, ये लोग कहाँ पे हैं, कैंटरविले पब्लिक लाइब्रेरी में हैं। तो एट राइज मतलब जैसे ही पर्दा उठता है क्या होता है, Captain Omega stand in at centre, Captain Omega जो है वो सेंटर में खड़ी हुई है पब्लिक लाइब्रेरी में। Opening and closing card catalogue drawers in the confused fashion, और वो कभी ओपन करती है कभी क्लोज करती है किसको, कार्ड कैटलॉग्स को, ड्रॉर्स में जो कि रखे हुए हैं। Confused fashion means confusing mood में, means she is very confused कि ये चीज़ें क्या हैं उसको समझ नहीं आ रहा है। Lieutenant Iota is up left, lieutenant Iota उसके लेफ्ट साइड में खड़ी है किसके, कैप्टन ओमेगा के। Counting books in a book case, और बुक केस में बुक्स को काउंट कर रही है। Sergeant Oop is at right, वो राइट साइड में खड़ा हुआ है। And opening and closing a book, book को ओपन क्लोज कर रहा है। Turning it upside down, upside down का मतलब है उल्टा करना, उसको उल्टा सीधा कर रहा है। Shaking it and then riffling the pages, इसको शेक कर रहा है और फिर पेजेस को रिफल कर रहा है। रिफलिंग का मतलब होता है उलट पुलट करना, मीन्स खोलना पेजेस को। एंड शेकिंग हिज हेड, और अपने सर को हिला रहा है जैसे तो वो वहाँ से कुछ समझने की कोशिश कर रहा है। नूडल एडजस्टिंग नोब्स, नोब्स को एडजस्ट करता है Noodle. I have a close sighting of the space probe, और बोलता है कि क्लोज साइटिंग मुझे दिखाई दे रही है, मतलब वो जो लोग हैं अपने प्रॉब है वहाँ पे अर्थ पे, वो मुझे दिखाई दे रहे हैं। ऑफ द स्पेस क्रूसर, वो मुझे दिखाई दे रहे हैं वो लोग। Think Tank puts on a pair of enormous goggles and turns towards the stage to watch. They seem to have entered some sort of earth structure. अब क्या होता है देखिए, थिंक टैंक क्या करता है, अपने पेयर ऑफ इनॉर्मस गॉगल्स को पहन लेता है और फिर टर्न करता है स्टेज की तरफ वॉच करने के लिए उस चीज़ को जो कि नूडल ने अभी सेट की है, जो communication. And they seem to have entered some sort of earth structure, और अब ऐसा लग रहा है कि वो अर्थ स्ट्रक्चर में किसी चीज़ को, किसी प्रकार की चीज़ को या किसी प्रकार, sorry, they seem to have entered as, ऐसा लग रहा है कि वो एंटर्ड कर गए हैं some sort of earth, earth structure, earth structure में, यानी कि अब वो लोग पृथ्वी की कुछ चीज़ों को देख रहे हैं। Think Tank excellent, make voice contact. Think Tank बोलता है नूडल को कि पिक्चर तो मुझे दिखाई दे गया, वो लोग तो मुझे दिखाई दे गए, लेकिन वॉइस कॉन्टैक्ट इस्टेब्लिश करो, वॉइस कॉन्टैक्ट बनाओ, मैं उन्हें कुछ बोलना चाहता हूँ। Noodle speaking into a microphone, एक माइक्रोफोन में नूडल बोलते हुए कहता है Mars space control calling the crew of pro, crew of probe one, crew of probe को जो प्रोब जो है अर्थ पे उसको मार्स स्पेस कंट्रोल कॉलिंग कर रहा है। Mars space control calling the crew of probe one, जैसे कि ए, आ, ये वायरलेस सेटिंग जो होती है वैसे बोलते हैं, तो उसी टोन में यहाँ पे बोला जा रहा है, ठीक है। Come in captain Omega, Omega captain come in he and give us your location, और हमें हम, आ, तुम्हारी जो लोकेशन है वो बताओ कि तुम लोग कहाँ हो, ऐसे करके वो कम्युनिकेशन सेट कर रहा है। कौन? नूडल। ओमेगा, उसका उनका कम्युनिकेशन सेट हो जाता है और ओमेगा क्या बोलती है, speaking into a disc. Omega एक डिस्क में बोलते हुए बोलती है which is one, which is on a chain around her neck, जो कि उसके नेक के नेक में है, यानी कि उसकी गर्दन में लगी हुई है वो डिस्क, उसमें बोलती है Captain Omega to Mars space control, Lieutenant Iota, Sergeant Oop and I have arrived on the earth without incident. बिना किसी इंसिडेंट के, बिना किसी घटना के हम तीनों लोग अर्थ पे पहुँच चुके हैं। And we have taken shelter in this indicates room, this square place, और हम लोगों ने शेल्टर ले लिया है रूम की तरफ, यानी कि उस लाइब्रेरी की तरफ इंडिकेट करते हुए बोलती है दिस स्क्वायर प्लेस, इस स्क्वायर प्लेस में हम लोगों ने एंट्री कर ली है। Have you have you any idea where we are lieutenant Iota? और फिर लेफ्टिनेंट आयोटा को पूछती है ओमेगा कि क्या तुम्हें कोई आइडिया है कि हम लोग कहाँ हैं? तो फिर आयोटा बोलती है उसको, क्या बोलती है, that I can't figure it out captain, मैं नहीं फिगर आउट कर सकती कि हम लोग कहाँ हैं। होल्डिंग अप अ बुक, एक बुक उसके हाथों में है। I have counted two thousands of these peculiar items, कि वो बोलती है, आयोटा बोलती है कि मैं तो काउंट कर चुकी हूँ मिनिमम टू थाउजेंड आइटम्स को ऑफ पिक्यूलियर, मतलब सेम टाइप की जो पिक्यूलियर आइटम्स हैं इनको मैं, यानी कि सारी बुक्स में से मैं कम से कम टू थाउजेंड को मैं काउंट कर चुकी हूँ। उनको नहीं पता था कि ये बुक्स हैं, तो वो उनको क्या बोलते हैं, आइटम बोलती है। कौन? Iota. This place must be some sort of storage barn. Storage barn का मतलब होता है बच्चे एक तरीके से जिसको हम अपने घर में यहाँ पे स्टोर रूम कह सकते हैं। तो बोलती है कि ये जगह मुझे ऐसी लग रही है जैसे कोई स्टोर रूम हो, है ना। What do you think sergeant Oop? Sergeant Oop आप क्या सोचते हो? आयोटा ऐसे पूछते। देखिए ओमेगा ने तो आयोटा से पूछा कि क्या तुम्हें पता है कौन, कौन सी जगह हो सकती है, तो आयोटा कहती है कि मुझे तो लग रहा है कि वो स्टोर रूम है। और फिर आयोटा सर्जेंट ऊप को पूछती है कि आप क्या सोचते हो इसके बारे में, आपको ये क्या लग रहा है? तो ऊप बोलता है I haven't a clue, मेरे पास कोई क्लू नहीं है, मैं नहीं जानता। I have been a seven, I have been to seven galaxies, मैं सेवन गैलेक्सीज में घुमा हुआ हूँ, but I have never seen anything like this, लेकिन मैंने ऐसा कहीं पे भी नहीं देखा है। Maybe they, they are hats, हो सकता है वो हैट्स हों, हैट्स मीन्स टोप हों। He open, he opens a book and put it on his head, वो एक बुक को ओपन करता है और इसको अपने सर पे रख लेता है। Say maybe this is a haberdashery, और बोलता है कि शायद हो सकता है ये हैबरडेशरी हो। हैबरडेशरी का मतलब होता है बच्चे a shop of stitched cloth, means सिले हुए कपड़ों की एक दुकान, ठीक है।
ओमेगा बोइंग लो नीचे झुकते हुए बोलती है perhaps the great and mighty Think Tank will give us the benefit of his thought on the matter. देखिए ओमेगा जो है वो नीचे झुकते हुए बोलती है कि शायद ग्रेट और माइटी थिंक टैंक जो है वो ही हमें बेनिफिट देंगे अपने विचारों का इस मैटर पे। मीन्स हम लोग उन्हीं से पूछते हैं कि हम लोग की लोकेशन क्या है और हम किस जगह पे हैं। Think Tank elementary my dear Omega hold one of those items one of the items up so that I may view it closely. बोलता है कि my dear omega एक काम करो कि उनमें से जो एक आइटम है, वो जो चीज़ें हैं वहाँ पे उनमें से एक को होल्ड करो, मतलब अपने हाथ में लो अच्छे से, जिससे कि मैं उसका क्लोजली व्यू ले सकूँ, उसको क्लोजली देख सकूँ। Omega holds a book on the palm of her hand. Omega उनमें से एक किताब को अपनी हथेली पे रख लेती है और बोलता है फिर yes yes I understood now, हाँ मुझे अब समझ आ गया। Since earth creature are always eating, the place in which you are yourself is undoubtedly a crude refreshment stand. बोलता है कि हाँ ये जो अर्थली क्रिएचर है ना, ये क्या होते हैं, ऑलवेज ईटिंग, हमेशा खाते रहते हैं। तो जिस जगह पे तुम हो अभी वो क्या है, एक रिफ्रेशमेंट स्टैंड है। जिस जगह पे आप लोग हो वो एक रिफ्रेशमेंट स्टैंड है। देखो बेटा वापस मैं सारी चीज़ों को रिवाइज कर दे रही हूँ। सबसे पहले उनका कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश होता है। सबसे पहली चीज़ जो ओमेगा है वो बोलती है किसके बारे में, उस जगह के बारे में पूछती है नूडल को कि कौन सी लोकेशन है, हमें नहीं पता है। फिर वो आयोटा को पूछती है कि आयोटा क्या आपको पता है, आयोटा मना कर देती है कि मुझे नहीं पता। आयोटा ऊप से पूछती है और तो ऊप बोलता है कि ये हैबरडैशरी है। देखो इस चीज़ को ध्यान रखना कि ऊप ने बुक्स की जगह के लिए, उस लाइब्रेरी के जगह, लाइब्रेरी के लिए क्या बोला था, तो ये आपको ध्यान रखना है बेटा कि ऊप ने क्या बोला था, ठीक है ना, किसने क्या बोला। तो ऊप ने बोला कि that is a haberdashery and these books are, books को वो क्या बोलता है, हैट्स बोलता है, और उस जगह को क्या बोलता है, हैबरडैशरी बोलता है। इस चीज़ को ध्यान रखना है। अच्छा फिर जो ओमेगा है वो बोलती है कि हम बेनिफिट लेते हैं थिंक टैंक के थॉट्स का, वो ही हमारी हेल्प करेंगे। तो according to Think Tank what the place was, it was a refreshment stand because he took, because he thought that earthlings are always fond of eating and the place they are standing, they are, uh, staying now, that is a refreshment stand. आगे देखिए, To Iota and Oop, he says, we are in a refreshment stand. Well, the earthlings certainly have a strange diet. और बोलता है आयोटा और ऊप को भी बोलता है कि रिफ्रेशमेंट स्टैंड में है हम लोग। आयोटा और ऊप बोलते हैं कि हम लोग रिफ्रेशमेंट स्टैंड में हैं। हाँ, अर्थलिंग जो है ना वो निश्चित रूप से स्ट्रेंज डाइट लेते हैं, उनकी डाइट जो होती है ना वो स्ट्रेंज होती है। चलिए, Think Tank, that item in your hand is called a sandwich. Think Tank बोलता है किसको, ओमेगा को, कि तुम्हारे हाथ में जो आइटम है ना ये सैंडविच है, इसको सैंडविच बोलते हैं। तो ओमेगा नोडिंग, अपना सिर हिलाते हुए, sandwich. Iota nodding, sandwich. Oop taking book from his hand, उसके हैंड से लेता है, taking book from his hand, a sandwich, ये सैंडविच है।
Think tank, sandwiches are the main staple of earth diet. Main part है अर्थ, अर्थ डाइट का, मीन्स अर्थलिंग्स के डाइट का सैंडविचेस जो है ना वो मेन पार्ट है। लुक एट इट क्लोजली, इसको क्लोजली देखो। Omega squints at book, Omega book को बहुत ध्यान से देखती है। There are two slices of what is called bread and between them in some sort of filling. वो देखती है और वो बोलती है कि यहाँ पे टू स्लाइसेस हैं और जिनके बीच, जिनको ब्रेड बोलते हैं और उसके बिटवीन यानी कि उसके बीच में some sort of filling fill करने की कुछ स्पेस है। यानी वो बुक को टू पार्ट्स में डिवाइड करती है और बोलती है कि ये तो इसके दो स्लाइड हो गए जिनको कि ब्रेड बोलते हैं और इनके बीच में फिलिंग करने के लिए स्पेस भी है। That's why these are sandwiches. तो देखिए थिंक टैंक जो है वो उस जगह को बोलता है रिफ्रेशमेंट स्टैंड और उन बुक्स को बोलता है सैंडविचेस। चलिए आगे देख लेते हैं। Omega, that is, that's correct sir. Think tank, to confirm my opinion I order you to eat. Omega बोलती है कि सर आप बिल्कुल ठीक बोल रहे हो। अब थिंक टैंक बोलता है कि मेरी ओपिनियन को कंफर्म करने के लिए मैं तुम्हें ऑर्डर देता हूँ इसको ईट करने का, यानी इसको खाने का। अब क्या होता है, ओमेगा गल्पिंग, गल्पिंग करते हुए, मतलब अपनी थूक को अपने न, उसको निगलते हुए गले में बोलती है ईट इट, इसको खाना है। Think tank, do you doubt the mighty think tank? क्या तुम्हें माइटी थिंक टैंक पे कोई डाउट है? क्या तुम क्वेश्चन मार्क लगा रही हो वहां पे? Omega, oh no no, but poor lieutenant Iota has not had her breakfast. Lieutenant Iota, I order you to eat this this sandwich. बोलती है कि नहीं नहीं, लेकिन जो लेफ्टिनेंट आयोटा है ना उसने ब्रेकफास्ट नहीं लिया है और लेफ्टिनेंट आयोटा मैं तुम्हें ऑर्डर देती हूँ इसको खाने का, इस सैंडविच को खाने का, यानी कि तुम इस सैंडविच को खाओगी। Iota dubiously, eat it. Iota बोलती है कि इसको खाना है। ओ captain, it is very great honour to be a first, to be the first Martian to eat a sandwich. यानी कि बड़े सम्मान की बात है कि इस सैंडविच को खाने वाली मैं पहली कौन होंगी, मार्शियन होंगी। आई एम श्योर, मुझे पता है, but but how can I, how can it I be so impolite as to eat before my sergeant. लेकिन मैं इतनी इम्पोलाइट कैसे हो सकती हूँ कि मैं मेरे सर्जेंट से पहले खा लूँ, ठीक है। Handing Oop the book and saying brightly, Sergeant Oop, I order you to eat the sandwich immediately. अब ये ऊप को हैंड ओवर कर देती है उस बुक को जो कि सैंडविच की फॉर्म में लोग ले रहे हैं, और बोलती है कि मैं तुम्हें ऑर्डर कर दे, करती हूँ इसको अभी के अभी खाने का। Oop making a face, who lieutenant, me lieutenant. हाँ, ओ मैं ऊप क्या करता है, चेहरा गंदा सा चेहरा बनाता है और बोलता है कि कौन खाएगा लेफ्टिनेंट, मेरे को खाना है ये। Iota and Omega saluting for the glory of Mars Oop, यानी मार्स की ग्लोरी के लिए, मार्स के सम्मान के लिए ऊप उसको सैल्यूट करती हैं। Oop yes of course unhappy immediately. Oop जो है वो यस तो बोल देता है कि ठीक है मैं इसको खाता हूँ, लेकिन ही इज नॉट हैप्पी, वो अनहैप्पी है। He opens his mouth wide, वो अपना बड़ा सा मुंह खोलता है। Omega and Iota watch him breathlessly, उसको ब्रीथलेसली वो लोग देखते हैं। He bites down on a corner of the corner of of the book.
वो खाता है, बाइट लेता है, कहाँ से? कॉर्नर ऑफ द बुक से, बुक के कोने का एक बाइट लेता है। And pantomimes chewing and swallowing while making terrible faces, और उसको च्यूइंग करने में, उसको स्वेलो करने में टेरिबल फेसेस वो बना रहा था, मतलब उसको बिल्कुल भी टेस्टी नहीं लग रहा था उन बुक्स का taste. Omega well Oop, Iota well Oop, Oop coughs, खांसता है Oop. Omega and Iota pound him on the back, उसके बैक पे पाउंड करती हैं, उसकी बैक पे मारती हैं। Think Tank, was it not delicious Sergeant Oop? क्या ये डिलीशियस नहीं था, स्वादिष्ट नहीं था? ऊप बोलता है सैल्यूटिंग करते हुए थिंक टैंक को, that is correct sir, it was not delicious, ये बिल्कुल भी डिलीशियस नहीं था। I don't know how the earthlings can, can get those sandwiches down without water. मुझे नहीं पता कि जो अर्थलिंग्स हैं ये किस तरीके से इन सैंडविचेस को डाउन कर जाते हैं विदाउट वाटर, बिना पानी के कैसे खा जाते हैं। They are dry as Martian dust, ये सैंडविचेस तो इतने ड्राई हैं जितना कि मार्शियन डस्ट है, डस्ट है, मार्शियन धूल है, मिट्टी है। Noodle, sir sir great and mighty Think Tank, I beg your pardon. Noodle बोलता है कि great and mighty Think Tank, I beg your pardon, मुझे क्षमा चाहता हूँ, but an insignificant bit of data floated into my mind about those sandwiches, कि एक डाटा मेरे, अ, जो माइंड है ना इसमें फ्लोट कर रहा है इन सैंडविचेस के बारे में। तो थिंक टैंक बोलता है it can be worth much but go ahead, कुछ अच्छा तो नहीं होगा लेकिन चलो बोलो, आगे बोलो, क्या बोलना चाहते हो। Give us your, uh, trifling bit of data, चलो हमें दो अपना घटिया सा डाटा, क्या तुम्हारे माइंड में फ्लोट कर रहा है। तो नूडल बोलता है well sir, I have seen subway films of those sandwiches, मैंने काफ़ी सारी फिल्म्स देखी हैं इन सैंडविचेस से related. I notice that the earthling did not eat them, मैंने नोटिस किया है कि अर्थलिंग्स इनको खाते नहीं हैं, they use them, they use them as some sort of communication device, वो इनको कम्युनिकेशन डिवाइस की फॉर्म में यूज़ करते हैं, वो उनको खाते नहीं हैं। मीन्स यहाँ पे बुक्स के लिए, बुक्स के बारे में यहाँ पे चल रहा है कि, अ, ओमेगा, अ, आयोटा और, अ, ऊप तीनों ही, अ, एक दूसरे को, सॉरी ओमेगा और आयोटा दोनों एक दूसरे को ऑर्डर देते हैं, लेकिन बाद में उसको जो खाता है खाने वाला ऊप है, और ऊप बोलता है कि ये बिल्कुल भी टेस्टी नहीं है, it is not a bit delicious, और ये इतना ड्राई है, पता नहीं अर्थलिंग्स इसको कैसे डाउन कर जाते हैं विदाउट वाटर, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे जो थिंक टैंक है वो नूडल को बोलता है कि चलो ठीक है, तुम्हारे माइंड में जो डाटा फ्लोटिंग कर रहा है वो बताओ मुझे। थे आप क्या कहता है नूडल बोलता है कि ये एक some sort of communication device है, इसको इन सैंडविचेस को वो खाते नहीं है, इनको वो कम्युनिकेशन डिवाइस की फॉर्म में लेते हैं। तो बेटा ये भी आपको ध्यान रखना है कि नूडल क्या बोलता है, अ, बुक्स के लिए, वो उनको कम्युनिकेशन डिवाइस बोलता है। चलिए, थिंक टैंक हॉटिली।
Haughtily, haughtily means होता है विद प्राउड, घमंड से। तो वो बोलता है नूडल घमंड से कि नेचुरली, वास्तविक रूप से, that was my next point, ये मेरा नेक्स्ट पॉइंट था। These are actually communication sandwiches, ये कम्युनिकेशन सैंडविचेस हैं। Think tank is never wrong, who is never wrong, ऐसे करके फिर से पूछता है कि थिंक टैंक कभी गलत नहीं हो सकता, कौन गलत नहीं हो सकता। Saluting great and mighty think tank is never wrong, फिर अपने आप ही बोलता है कि great and mighty think tank कभी गलत नहीं हो सकता। Think tank therefore I order you to listen to them, think tank फिर बोलता है इसलिए मैं आपको ऑर्डर देता हूँ कि इनको सुनो। ओमेगा लिसन टू देम, इनको सुनना है। Iota and Oop to each other puzzled, listen to them. Iota और ऊप भी पजल्ड हो जाते हैं और वो बोलते हैं कि इनको सुनना है अब। Think tank do you have marbles in your ears, तो बोलता है क्या तुम्हारे कानों में कंचे घुसे हुए, मार्बल्स घुसे हुए हैं क्या जो तुम्हें सुनाई नहीं दिया? मैंने एक बार ही बोल दिया ना कि इनको पढ़ो, इनको सुनो, सुनो, सॉरी पढ़ो नहीं सुनो। तो, uh, marbles in your ears, I said listen to them means listen to them. Martians bow very low, Martians जो हैं वो नीचे झुकते हैं और पढ़-, उनको सुनना शुरू कर देते हैं। Omega, it shall be done sir. Uh, they each take books and, uh, from the case and, uh, hold them to their ears, listening intently. ऐसा ही होगा, ओमेगा बोलता है और बोलती है, और फिर क्या होता है उनमें से हर कोई दो किताबें लेता है और, अ, उनको कानों के पास में ले जाके उनको इंटेंटली लिसन करने की कोशिश करते हैं, पूरे ध्यान से सुनने की कोशिश करते हैं। Iota whispering to Omega, do you hear anything? Iota जो है वो ओमेगा को विस्परिंग करती है और बोलती है कि क्या तुम्हें कुछ सुनाई दे रहा है? आयोटा बोलती है कि विस्परिंग में नथिंग, मुझे तो कुछ सुनाई नहीं दे रहा है। Why, uh, do you hear anything Oop, क्या ऊप आपको सुनाई दे रहा है? तो ऊप बोलता है लाउडली जोरों से नथिंग अ थिंग, मतलब नॉट अ थिंग, मुझे कुछ भी नहीं सुनाई दे रहा है। Omega and Iota jump in fright, Omega और आयोटा डर जाते हैं। Omega and Iota they listen intently again, means वो वापस से उन्हें सुनने की कोशिश करते हैं। Think tank well well report to me what do you hear. फिर थिंक टैंक वहाँ ऊपर से बोलता है मार्स स्पेस से कि अरे मुझे बताओ, मुझे रिपोर्ट करो कि तुम लोगों ने क्या सुना। ओमेगा बोलती है nothing sir, perhaps we are not on the correct frequency. तो ओमेगा बोलती है कि सर, अ, कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है, शायद हम लोग करेक्ट फ्रिक्वेंसी में नहीं है, ठीक है। तो आयोटा बोलती है nothing sir, perhaps the earthlings have sharper ears than we do. तो आयोटा बोलती है कि नहीं सर कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा है, शायद अर्थलिंग्स जो है ना उनके शार्पर ईयर्स होते हैं हमारे कंपैरिजन में, मतलब उनके जो कान होते हैं ना वो ज़्यादा तेज होते हैं, इसलिए वो इन चीज़ों को सुन सकते हैं। गाइस देखिए यहाँ एक एक चीज़ को आपको अपने ध्यान में रखना है। ओमेगा बोलती है कि का-, शायद हम करेक्ट फ्रिक्वेंसी में नहीं है। आयोटा बोलती है कि, अ, जो अर्थलिंग्स हैं उनके जो ईयर हैं वो ज़्यादा शार्प हैं कंपैरिजनली अस।
Oop, I don't hear a thing, मुझे तो कुछ भी सुनाई नहीं दिया। Maybe these sandwiches don't make sounds, हो सकता है कि ये जो सैंडविचेस है ना ये आवाज़ बिल्कुल भी नहीं करते हैं। Think tank, what does somebody suggest the mighty think tank has made a mistake? कि क्या तुम लोग ये सजेस्ट कर रहे हो कि माइटी थिंक टैंक जो है उसने झूठ बोला है, उसने गलत बोला है, उसने मिस्टेक की है? ओमेगा बोलती है ओ no sir, no sir, we will keep listening, हम लोग सुनेंगे, अभी और ध्यान से सुन लेते हैं। Noodle, please excuse me your brilliance, but a cloudy piece of information is twirling around my head. कि मेरे दिमाग में फिर से एक आइडिया आ रहा है, एक विचार आ रहा है। थिंक टैंक बोलता है वेल ट्विल इट आउट, चलो इसको बाहर निकालो Noodle, and I will clarify it for you, मैं तुम्हारे लिए क्लैरिफाई कर दूँगा कि तुम्हारा जो आइडिया है वो सही है या नहीं है। Noodle, I seem to recall that earthlings did not listen to them sandwiches, they open them and watch them. अब नूडल बोलता है कि अ, अर्थलिंग्स के बारे में मुझे कुछ चीज़ें रिकॉल हो रही हैं और, अ, मुझे लगता है कि वो उनको सुनते नहीं हैं इन सैंडविचेस को, और वो उनको ओपन करते हैं और उनको वॉच करते हैं, मीन्स सुनते नहीं हैं, उनको वॉच करते हैं। Think tank, yes that is quite correct, बिल्कुल सही बोल रहे हो। I will clarify that for you, मैं तुम्हें बताता हूँ। Captain Omega, those sandwiches are not for ear communication, they are for eye communication. अब जो, अ, अ, थिंक टैंक है वो वापस फिर से बोल रहा है कि ये जो सैंडविचेस है ना ये ईयर कम्युनिकेशन की डिवाइस नहीं है, ये क्या है, आई कम्युनिकेशन डिवाइस है। इनको आँखों से देखा जाता है, इनको वॉच किया जाता है, इनको सुना नहीं जाता है। Now Captain Omega take that large colourful sandwich over there. Captain Omega उस बड़े से कलरफुल सैंडविच को अपने पास मिलाती है। It appears to be important, tell me to what do you observe. ये मुझे कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है, tell me what you observe. और, अ, तुम, अ, क्या ऑब्जर्व करते हो मुझे बताओ, ऐसे सैंडविच, सॉरी ऐसे थिंक टैंक बोलता है। अब क्या करती है ओमेगा, देखिए अब जो ओमेगा बुक लेके आएगी उसी बुक ने तो अर्थ को सेव किया, ऐसा टाइटल ने बताया है अपने को, ठीक है ना। Omega picks up a very large volume of Mother Goose. Omega उठा लेती है एक लार्ज वॉल्यूम को, एक बड़ी सी किताब को जिसका नाम क्या है, मदर गूज है, जैसा कि मैंने आपको बताया था बुक का नाम क्या है, मदर गूज है। Holding it so that the audience can see the title, इसको इस तरीके से पकड़ती है जिससे कि टाइटल को जो ऑडियंस वहाँ पे बैठे हुए वो देख सकें। Iota looks over her, uh, left shoulder, Iota जो है उसके, uh, लेफ्ट शोल्डर्स के ऊपर से देखती है इस चीज़ को।
और Oop peers over her mighty right shoulder और ओ, ओ, जो ऊप है वो उसके राइट शोल्डर्स की तरफ से देखता है। Omega it appears to contain pictures of earthlings ऐसा लग रहा है कि इसमें पिक्चर्स ऑफ अर्थलिंग्स हैं मतलब अर्थलिंग्स के कुछ पिक्चर्स हैं। Iota there seems to be some sort of code फिर आयोटा बोलती है कि यहाँ पे तो ऐसा लग रहा है कि कुछ कोड बने हुए हैं, कुछ कोड लिखे हुए हैं। Think Tank sharply interested code I told you this was important मैंने कहा था कि ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, देख लो, है ना इंपॉर्टेंट चीज़ें? डिस्क्राइब द कोड अब कोड बताओ जल्दी से। मीन्स अर्थलिंग्स के कोड्स को, वो ये लोग क्या है, ये बुक्स के बारे में इनको नॉलेज नहीं है कि ये वाकई में बुक्स हैं। और अब जो आयोटा और ओमेगा है ओमेगा बोलती है कि ये क्या है पिक्चर्स इसमें अर्थलिंग्स के कुछ पिक्चर्स हैं। आयोटा बोलती है कि इसमें कुछ कोड्स हैं। तो थिंक टैंक बोलता है कि कौन से कोड हैं डिस्क्राइब करो कोड्स को। Guys rest of the part of the video rest of the part of the chapter will be completed in the second part of the chapter that was the first part okay the chapter is a bit lengthy that's why it is not possible to complete it in a single uh, part. So thanks a lot for watching this video till here. इसका सेकंड पार्ट आप लोग ज़रूर देखें। पूरा चैप्टर आपको एकदम क्लैरिफाई हो जाएगा, ठीक है? So thanks a lot for watching this अगर आपको पसंद आया है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इवन एक सब्सक्रिप्शन तो आपका ज़रूर मैं मांगती हूँ। Thanks a lot.